नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Industrial Solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाइड्रोलिक पावर पैक्स की। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताऊंगा hydraulic power pack part details. हम जानेंगे कि क्या-क्या पार्ट्स होते हैं एक Power Pack को डिजाइन करने के लिए और इन पार्ट्स की क्या यूज होता है, क्या रोल होता है, क्या फंक्शन होता है इन hydraulics. तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, ये एक hydraulic power pack का इमेज है मेरे पास, इसके थ्रू ही हम कवर करेंगे ऑल पार्ट्स को। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा फ्रेंड, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री या फिर कोई भी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री हो, उस इंडस्ट्रीज़ के अंदर hydraulics का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है फ्रेंड। और hydraulics की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? Hydraulic power pack से। तो वर्किंग से पहले, इसकी वर्किंग आगे वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा, उससे पहले हमें पता होना चाहिए इस Power Pack को डिजाइन करने के लिए हमें क्या-क्या पार्ट्स की रिक्वायरमेंट होती है या फिर क्या-क्या चीज़ों से मिलके एक complete hydraulic power pack design किया जाता है। इसीलिए आज की वीडियो मैंने बनाई है और जिसमें मैं बताऊंगा, डिटेल एनालिसिस करूंगा सभी पार्ट्स के बारे में। स्किप मत करना फ्रेंड वीडियो, सारा डिटेल एनालिसिस आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, कोई भी आपका Power Pack हो, वो बेसिक उसकी वर्किंग तीन चीज़ों के ऊपर डिपेंड करती है। बेसिक की बात कर रहा हूं मैं। सबसे पहली चीज़ ये आपका टैंक, जिसको हम बोलते हैं रिजर्वायर, जिसके अंदर आपका ऑयल रहता है। सेकंड आपका ये मोटर, इलेक्ट्रिक मोटर, ये भी आपको इजीली विजिबल है। थर्ड होता है फ्रेंड ये हाइड्रोलिक पंप, ये जो सेक्शन आप देख रहे हैं। इन तीनों, इन तीनों चीज़ों के साथ ही इसकी कंप्लीट वर्किंग पॉसिबल होती है। Basically friend, hydraulic power pack combinedly कर क्या रहा है, ये एक मैसिव अमाउंट में पावर जनरेट करता है कंप्लीट Power Pack, जिसके थ्रू हम हाइड्रोलिक मशीन्स को ऑपरेट करते हैं। अब इसकी कंप्लीट एनालिसिस के लिए और भी काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं, उन सबको मैं डिटेल में आपको बताता हूँ। सबसे पहले हमने क्या देखा, दो चीज़ों में पार्ट डिवाइड किया इसको, एक तो टैंक और उसके ऊपर का इक्विपमेंट्स। <clears throat> ये आपका रिजर्वायर है, रिजर्वायर, इसके अंदर आपका हाइड्रोलिक टैंक में ऑयल होता है। अब इसके अंदर भी कुछ पार्ट्स होते हैं फ्रेंड जो हमें विजिबल नहीं है, और इसके ऊपर भी पार्ट्स होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके ऊपर के पार्ट्स की, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसके इंटरनल पार्ट्स जो होते हैं टैंक के अंदर। अभी क्या-क्या चीज़ें विजिबल हैं, अब उन चीज़ों को देखते हैं। ये सबसे पहले आपको दिख रहा है, ये क्या है friend, oil level indicator. Oil level indicator. Basically friend, आजकल जो ऑयल लेवल इंडिकेटर आते हैं उसके अंदर आप टेम्परेचर भी देख सकते हैं। हाँ, कैसे, ये ग्लास है, ग्लास के थ्रू आप ऑयल दिखता है और साथ में इसके एक थर्मोमीटर लगा होता है मरकरी का, उससे आप इसका हाइड्रोलिक का ऑयल का टेम्परेचर कितना है वो भी पता कर सकते हैं। <clears throat> ये पार्ट हो गया। उसके बाद हम आते हैं ऊपर फर्दर, ये जो ब्लॉक दिख रहा है चार बोल्ट के साथ, इसको हम बोलते हैं मैनीफोल्ड।
Manifold, M A N I F O L D, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है फ्रेंड hydraulics का, मैनीफोल्ड पूरे Power Pack का। बेसिकली फ्रेंड ये मैनीफोल्ड क्या करता है, एक सिंगल ऑयल चैनल को डाइवर्ज करता है, काफ़ी सारी कन्वर्ज या फिर डाइवर्ज करता है काफ़ी सारी ऑयल लाइंस में। मतलब एक सिंपल से इस मैनीफोल्ड के ऊपर आपने काफ़ी सारे वॉल्स लगाए हुए हैं, कंट्रोल वॉल्स, उन सभी में जो ऑयल जाएगा वो किसके थ्रू जाएगा, इस मैनीफोल्ड के थ्रू ही जाएगा। मैनीफोल्ड में ऑयल कहाँ से आ रहा होगा, नीचे पंप के थ्रू, कोई पंप होगा इसके अंदर, पंप नहीं सॉरी ये पंप बाहर है। एक और कंडीशन होती है जिसमें आप ये मोटर जो हाइड्रो हॉरिजॉन्टल अरेंज है इसको आप वर्टिकल भी अरेंज कर सकते हैं इस पोजीशन में, तो वहाँ पे पंप होगा, पंप के थ्रू इस मैनीफोल्ड के अंदर ऑयल जाता है फ्रेंड, और उस मैनीफोल्ड के बाद ही आपके कंट्रोल वॉल्स में ऑयल जाता है आपके फर्दर ऑपरेशन के लिए। ये वाला अरेंजमेंट तो आपको विजिबल है ही, सेकेंड अरेंजमेंट और दिखाता हूँ। <clears throat> ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये मोटर वर्टिकली अलाइंड है, तो इसका पंप कहाँ होगा, इस हाइड्रोलिक जो टैंक है इसके अंदर होता है इसका पंप, जो कि कपल्ड है मोटर से। दूसरा अरेंजमेंट आपने ये देख रखे हैं, इसमें हॉरिजॉन्टल मोटर है, ये आपका पंप है, मतलब सरफेस पे ही पंप है। अगर वर्टिकल होती है मोटर तो उसका पंप कहाँ आता है, टैंक के अंदर। चलिए फ्रेंड अब हम देखने वाले हैं ये इलेक्ट्रिक मोटर होगी तो सभी को विजिबल ही है, इलेक्ट्रिक मोटर जो कि इलेक्ट्रिक एनर्जी प्रोवाइड कराती है ताकि हम पंप को ऑपरेट करा सकें। ये आपका वेन पंप है, हाइड्रोलिक पंप। हाइड्रोलिक पंप क्या करेगा फ्रेंड, जो इलेक्ट्रिक एनर्जी है ये कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिक एनर्जी को जो पंप को मिल रही है इनटू फ्लूइड एनर्जी या फिर फ्लूइड प्रेशर, जिसके हेल्प से हम अपनी हाइड्रोलिक मशीन्स को ऑपरेट कराएंगे। अब ये एरिया और देख रहे हैं फ्रेंड, ये वाला, इसको हम बोलते हैं housing, H O U S I N G. इस हाउसिंग के अंदर ही फ्रेंड पंप और मोटर को हम कपल करते हैं। कैसे करते हैं उसका मैं प्रोसेस बताता हूं आपको। बेसिकली क्या होता है फ्रेंड, कपलिंग के थ्रू मान लीजिए पंप की शाफ्ट है, आपके पंप है और ये आपकी मोटर की शाफ्ट है, तो ऐसे ही तो डायरेक्ट पावर ट्रांसमिट नहीं होगी, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे कपलिंग का यूज करना होगा। इस कपलिंग के थ्रू हम अपनी इलेक्ट्रिक पावर को ट्रांसमिट करते हैं जो मोटर की शाफ्ट के थ्रू पंप में, और फिर अपना जो पंप है नीचे पाइपलाइन होगी, उस पाइपलाइन से अपना ऑयल को फ्लो कराएगा। तो कपलिंग का यूज करते हैं। वो कपलिंग किसके अंदर है फ्रेंड, इस हाउसिंग के अंदर। तो इसको हमने हाउसिंग में क्यों पैक किया है फ्रेंड, कई बार ऑपरेशन के अंदर जो इसकी डैमेज हो जाती है कपलिंग तो टूट के बाहर गिरने का डर रहता है, इसीलिए हम इसको पैक करते हैं हाउसिंग के अंदर। और ये मैनीफोल्ड के ऊपर जो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, ये सभी ये कंट्रोल वाल्व्स हैं, C N T L control valves. अगर मैं बेसिकली बात करूं इन वॉल्व्स की तो ये डायरेक्शन कंट्रोल वॉल्व है, ये जो स्क्रू दिख रहा है फ्लो कंट्रोल वॉल्व है, ये आपका लोडिंग वॉल्व लगा हुआ है एक कॉइल वाला। तो काफ़ी तरह के वॉल्व्स रहते हैं hydraulics के, तो जो भी अपनी एप्लीकेशन के ऊपर डिपेंड है वैसे ही वॉल्व आपके Power Pack के ऊपर जब डिजाइन करते हैं हम यूज़ करते हैं। फिर ये जो सेक्शन दिख रहा है ये पाइपलाइन से कनेक्टेड है, ये आपका रिटर्न लाइन वाला है, रिटर्न लाइन, इसमें क्या होगा फ्रेंड, <clears throat> मैनीफोल्ड में जो रिटर्न ऑयल आएगा वो डायरेक्ट हम टैंक के अंदर नहीं भेजेंगे, उसको हम रिटर्न लाइन के थ्रू, इसके नीचे फिल्टर लगा होगा उसके थ्रू ही हम टैंक के अंदर भेजते हैं। चलिए फ्रेंड, ये ऊपर के पार्ट्स की ड्रिल तो हो गई। अब मैं आपको नीचे के पार्ट्स जो टैंक के अंदर विजिबल नहीं है वो बताता हूँ। उसके लिए मेरे पास एक और सेपरेट इमेज है जिसमें स्केच के फॉर्म में है ये इमेज। मोटर हाउसिंग, ये वर्टिकल पोजीशन है मोटर की, तो इसकी ये हाउसिंग है और ये नीचे पंप है फ्रेंड। इसके अंदर ही हमारी ये जो शाफ्ट है इसको कपलिंग के थ्रू हमने कपल्ड किया हुआ है मोटर की शाफ्ट से। हाँ, मोटर की शाफ्ट होगी, कपलिंग के थ्रू हमने लगाया हुआ है। ये आपका मैनीफोल्ड है, ये कंट्रोल वॉल्स हैं, प्रेशर गेज भी होता है फ्रेंड, ताकि आपको पता चल जाए कितना प्रेशर आ रहा है लाइन में। उसके बाद ये आपका ऑयल लेवल इंडिकेटर है। हाँ, अब हम बात करते हैं फिल्टर की, जो मैं बताई थी लाइन होती है, सॉरी पंप की, वो डायरेक्ट ऑयल नहीं लेता, उसके साथ हम एक फिल्टर यूज़ करते हैं, सक्शन फिल्टर हम बोलते हैं। अगर मैं देखने के लिए दिखाऊँ कैसा होता है वो, इस तरह के सक्शन फिल्टर्स आपने देखे होंगे फ्रेंड इंडस्ट्रीज़ के अंदर। ये चूड़ी कसी होती है इस पंप की लाइन पे, इसके थ्रू ही हमारा ऑयल जाता है। तो इस फिल्टर का क्यों यूज़ करते हैं फ्रेंड, ताकि कोई भी कंटेमिनेशंस, अगर डस्ट पार्टिकल्स या फिर आयरन के छोटे छोटे पार्ट्स अगर Power Pack के अंदर हैं, ऑयल के अंदर, अगर इसका फिल्टर का यूज़ नहीं करेंगे डायरेक्टली पंप में जाएंगे, आपके पंप को भी डैमेज कर सकते हैं और साथ ही आपके वॉल्स हैं उसको भी ब्लॉक कर सकते हैं, क्योंकि वॉल्स के अंदर बहुत छोटी छोटी ओपनिंग होती है, होल्स होते हैं बहुत ज़्यादा छोटे छोटे, उनके अंदर उसके अंदर अगर कोई कचरा आ जाएगा तो ये ऑपरेट नहीं करेंगे और आपके पूरे सिस्टम को कोलैप्स कर देंगे। इसीलिए हम यहाँ पे फिल्टर यूज़ करते हैं। अब जैसे मैंने दिखाया था फ्रेंड रिटर्न लाइन वाला, ये रिटर्न लाइन, तो इसके लिए रिटर्न लाइन में भी क्या होता है फ्रेंड, ये रिटर्न लाइन है तो यहाँ भी एक फिल्टर लगा रहता है फ्रेंड, इस तरह से ही एक और फिल्टर रहता है, ताकि वो रिटर्न लाइन में भी अगर कोई भी बाई चांस हमारा कचरा आ गया है तो रिटर्न लाइन के थ्रू फिल्टर के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। इस तरह से पार्ट्स होते हैं टोटल hydraulics के Power Pack के। तो आशा करता हूं फ्रेंड्स सारे पार्ट्स की इंफॉर्मेशन आपको मिल चुकी है कि क्या-क्या पार्ट्स का यूज़ करते हैं हम एक Power Pack को डिज़ाइन करने के लिए। नेक्स्ट video में हम जानेंगे कंप्लीट वर्किंग कि ये Power Pack वर्क कैसे करता है, इसका हम सर्किट जानेंगे, हाइड्रोलिक सर्किट एक छोटे से Power Pack का। और उसके बाद हम और भी video देखेंगे जिसमें हम ट्रबल शूटिंग भी करेंगे Power Pack की, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं Power Pack के अंदर, उनको हम कैसे दूर कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इस video को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स। जय Shri and don't forget to subscribe my channel. Thank you.